Hello friends, मैं हूं प्रोफेसर SIKANDER NEGI। आज हम डिस्कस करेंगे how parliament exercise control over executive, यानी संसद कार्यपालिका पर नियंत्रण कैसे रखती है, और साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे लोकसभा अध्यक्ष के कार्य एवं शक्ति के बारे में। विधानपालिका सरकार के तीनों अंगों में सबसे महत्वपूर्ण अंग है। इसी अंग के कार्यों से सरकार के अन्य कार्य आरंभ होते हैं। सर्वप्रथम विधानपालिका द्वारा कानून बनाए जाते हैं जो लोगों के आपसी संबंधों को नियमित करते हैं। उसके बाद ही कार्यपालिका का कानूनों को लागू करने, शांति और व्यवस्था को स्थापित करने, लोगों के जीवन और संपत्ति की सुरक्षा करने तथा कानून का उल्लंघन करने वालों को बंदी बनाकर न्यायालय के सामने प्रस्तुत करने आदि के काम शुरू होते हैं। कानूनों के उल्लंघन और आपसी संबंधों में हस्तक्षेप से ही न्यायपालिका का काम आरंभ होता है और न्यायपालिका कानून के अनुसार ही न्याय करती है तथा अपराधों को कानूनों के अनुरूप ही दंड देती है। विधानपालिका में ही जनता के प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य होते हैं जो जनता की इच्छा अनुसार कानून बनाते हैं तथा शक्ति के प्रयोग के संबंध में नीति निर्माण करते हैं। अतः संसद ही सर्वाधिक जनता का प्रतिनिधित्व करती है और इसलिए इसे संविधान में संशोधन करने की शक्ति भी प्रदान की जाती है। वास्तव में संसद द्वारा कानून के माध्यम से जनता की इच्छा की अभिव्यक्ति की जाती है। संसद जनता के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करती है और जनता की ओर से शक्ति प्रयोग करती है। यही कारण है कि संसद को अपने कामकाज में स्वतंत्रता प्रदान की जाती है और संसद में कहे गए किसी भी शब्द या भाषण के आधार पर किसी संसद सदस्य के विरुद्ध किसी न्यायालय में कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे how parliament exercise control over executive, यानी संसद कार्यपालिका पर नियंत्रण कैसे रखती है। भारत में संसदीय कार्यपालिका अपनाई गई है और इस व्यवस्था की प्रमुख विशेषता यह है कि कार्यपालिका प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद संसद के प्रति उत्तरदायी होती है और उसके नियंत्रण में काम करती है। परंतु आज कड़े दलीय अनुशासन के कारण मंत्रिमंडल में बहुमत दल के नेता पदासीन होते हैं और वे अपनी इच्छानुसार बहुमत के समर्थन के कारण संसद से कोई भी बिल तथा प्रस्ताव पास करवा लेते हैं। इससे कैबिनेट की तानाशाही स्थापित हो जाती है और संसद कैबिनेट के इच्छानुसार कार्य करती है तथा एक प्रकार से मंत्रिमंडल द्वारा नियंत्रित रहती है। परंतु इतना होते हुए भी संसद कई प्रकार से मंत्रिमंडल अथवा कार्यपालिका पर अपना प्रभाव बनाए रखती है और उस पर नियंत्रण स्थापित करती है। संसद निम्नलिखित तरीके से कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है, जो कि इस प्रकार से है। फर्स्ट है डिस्कशन ओवर द बजट, यानी बजट पर विचार विमर्श करते हुए बजट मंत्रिमंडल द्वारा संसद में पेश किया जाता है। बजट पर विचार करते हुए संसद के सदस्य प्रत्येक मंत्रालय के कामकाज तथा उसकी उपलब्धियों व असफलताओं पर अपने विचार प्रकट करते हैं तथा उनकी आलोचना करते हैं और यदि मामला गंभीर हो तो संसद बजट में कटौती भी कर सकते हैं। यह अधिकार केवल लोकसभा को प्राप्त है। बजट प्रस्ताव पर लोकसभा की अस्वीकृति मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास माना जाता है और उसे त्यागपत्र देना पड़ता है। सेकंड है डिस्कशन ओवर द लेजिस्लेशन, यानी कानून निर्माण के समय वाद विवाद। कानून निर्माण हेतु अधिकतर बिल मंत्रिमंडल द्वारा पेश किए जाते हैं और उन पर समितियों तथा संबंधित सदन में विचार विमर्श के दौरान भी सदस्य सरकार की आलोचना करते हैं और मंत्रियों को उन आलोचनाओं का सामना करना पड़ता है। संसद को संतुष्ट करना पड़ता है और कई बार आश्वासन भी देना पड़ता है कि भविष्य में सरकार सतर्क रहेगी। एंड थर्ड, ज़ीरो आवर यानी शून्यकाल। संसद में प्रतिदिन प्रश्नकाल के बाद और नियमित कार्यवाही आरंभ होने से पहले आधा घंटा शून्यकाल निश्चित करता है, जिस समय कोई भी सदस्य किसी भी प्रकार का प्रश्न सरकार से पूछ सकता है और सार्वजनिक महत्व के प्रश्नों तथा तत्काल हुई घटनाओं के बारे में सरकार का ध्यान आकर्षित कर सकता है। इस दौरान सांसद कई प्रकार के प्रस्ताव पेश करके उस पर महत्वपूर्ण मुद्दों पर बहस किए जाने की मांग कर सकते हैं और सरकार की आलोचना करके उसे प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट, प्रश्न पूरक प्रश्न यानी क्वेश्चंस एंड सप्लीमेंट्री क्वेश्चन। सांसद मंत्रियों से प्रश्न तथा पूरक प्रश्न पूछते हैं जिनका मंत्रियों को जवाब देना होता है। प्रतिदिन एक घंटा प्रश्नों के उत्तर के लिए निश्चित यानी फिक्स है। इन प्रश्नों के द्वारा सरकार से विभिन्न मामलों की जानकारी ही प्राप्त नहीं की जाती, बल्कि उनके गलत कार्यों का पर्दाफाश भी होता है यानी डिस्क्लोज होता है। प्रश्नकाल में मंत्रियों की को बड़ा सतर्क रहना पड़ता है और कई बार तो गलत जानकारी देने पर उनका मजाक भी उड़ता है। एंड नेक्स्ट, अर्जनमेंट मोशन यानी स्थगन प्रस्ताव। लोकसभा के सदस्य बैठक की कार्रवाई के दौरान किसी आवश्यक सार्वजनिक मामलों पर वाद विवाद करने के लिए प्रस्ताव पेश कर सकते हैं। इसे काम रोको प्रस्ताव भी कहते हैं। ये अधिकतर कोई सार्वजनिक महत्व की आकस्मिक घटना के समय किया जाता है। यदि लोकसभा का अध्यक्ष इसे स्वीकार कर ले तो सदन की निश्चित कार्यवाही रोककर उस मामले पर विचार होता है।
ऐसे में प्राय सरकार की कड़ी आलोचना होती है। नेक्स्ट, कॉल अटेंशन मोशन यानी ध्यानाकर्षण प्रस्ताव। सदन की कार्यवाही के दौरान कोई सदस्य सार्वजनिक महत्व की किसी घटना पर सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए ये प्रस्ताव पेश कर सकता है और संबंधित मंत्री से उस विषय पर स्पष्टीकरण यानी क्लेरिफिकेशन देने के लिए कहा जाता है। इसके द्वारा सरकार का ध्यान उस आवश्यक घटना या सरकार के किसी कमी की ओर दिलाया जाता है। उसका उद्देश्य उस पर बहस करवाना नहीं होता। नेक्स्ट, सेंसर मोशन यानी निंदा प्रस्ताव। लोकसभा के सदस्यों द्वारा किसी एक मंत्री उसकी विशेष नीति या सरकार की किसी विशेष नीति अथवा कार्य की निंदा करने के लिए प्रस्ताव पेश किया जा सकता है। इस पर विचार विमर्श होता है। यदि यह पास हो जाए तो मंत्रिमंडल को त्याग पत्र देना पड़ता है। नेक्स्ट, नो कॉन्फिडेंस मोशन यानी अविश्वास प्रस्ताव। लोकसभा के सदस्य मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास यानी नॉन कॉन्फिडेंस प्रस्ताव भी पेश कर सकते हैं। इसके लिए सदस्यों की एक निश्चित संख्या ही इसे पेश कर सकती है। ऐसा नोटिस मिलने पर अध्यक्ष पर विचार के लिए समय निश्चित यानी एक फिक्स टाइम करता है। वाद विवाद के बाद उस पर मत लिए जाते हैं। यदि यह प्रस्ताव बहुमत से पास हो जाए तो मंत्रिमंडल को त्याग पत्र देना पड़ता है। लोकसभा Speaker यानी लोकसभा अध्यक्ष। भारत के संविधान में लोकसभा के अध्यक्ष पद का प्रावधान किया गया है। विश्व में जहाँ पर भी संसदीय प्रणाली की सरकार है, वहाँ संसद के निचले सदन के Speaker को विशेष दर्जा प्राप्त है। वो सदन के अंदर सर्वोच्च होता है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के समकक्ष ही उसके समान स्तर प्राप्त है और उसे सातवां स्थान प्राप्त है। सदन के अंदर अनुशासन बनाए रखना व सदस्यों को बुलाने की आज्ञा देना अध्यक्ष का ही दायित्व होता है। नेक्स्ट है इलेक्शन। लोकसभा के संचालन के लिए आम चुनाव के पश्चात प्रथम बैठक में सर्वसम्मति से एक अध्यक्ष प्राय सत्ताधारी से चुना जाता है। वो विपक्षी दल के नेता द्वारा समर्थन किया जाता है। सोलहवीं लोकसभा में श्रीमती सुमित्रा महाजन को सर्वसम्मति से निर्वाचित किया था। सतारहवीं लोकसभा में श्री ओम बिरला को अध्यक्ष बनाया गया। योग्यताएं। संविधान में लोकसभा अध्यक्ष बनने के लिए योग्यताएं निश्चित की गई है। जो योग्यताएं लोकसभा सदस्य की होती है वही योग्यताएं लोकसभा अध्यक्ष की भी होती है। आज तक जो भी लोकसभा अध्यक्ष निर्वाचित हुआ है वो काफ़ी तेजस्वी, लोकप्रिय व अनुभवी रहे हैं। नेक्स्ट, tenure यानी कार्यकाल। लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल लोकसभा सदस्य के समान पाँच वर्ष का होता है। वो कार्यकाल से पूर्व त्याग पत्र दे कर भी पद से मुक्त हो सकता है। लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा भंग होने तक अपने ही पद पर बना रहता है जब तक कि नवनिर्वाचित अध्यक्ष पद ग्रहण नहीं करता।
नेक्स्ट, रिमूवल यानी अध्यक्ष को पद से हटा हटाने की विधि। लोकसभा सदस्य के बहुमत से अध्यक्ष को हटाया जा सकता है। इसके लिए उस सदन के सदस्यों द्वारा चौदह दिन पूर्व नोटिस रिटर्न यानी लिखित तौर पर सचिव को देनी पड़ती है। एंड नेक्स्ट oath यानी शपथ। लोकसभा अध्यक्ष को विशेष शपथ या प्रतिज्ञा नहीं लेनी पड़ती है क्योंकि शपथ लोकसभा सदस्य के समान लेना पड़ता है। वेतन वो भत्ते। लोकसभा अध्यक्ष को उपराष्ट्रपति के समान वेतन मिलता है। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का जो वेतन है चार लाख रुपए है। इसके अतिरिक्त मुफ्त निवास, मुफ्त डॉक्टरी सहायता वो यात्रा भत्ता दिया जाता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं लोकसभा अध्यक्ष और उनके कार्यकाल के बारे में। फर्स्ट है Ganesh Vasudev Mavalankar and second M A Ayyangar and third Hukam Singh and fourth Neelam Sanjiva Reddy and fifth Gurdial Singh Dhillon and six Baliram Bhagat and again Neelam Sanjiva Reddy and seven K S Hegde and eight Balram Jakhar and again Balram Jakhar and nine Ravi Roy, tenth Shivraj Patil and eleven P A Sangma, twelve G M C Balayogi and thirteen Manohar Joshi and fourteen Somnath Chatterjee and fifteen Meira Kumar and sixteen Sumitra Mahajan and still current Om Birla. And next हम डिस्कस करते हैं powers and function of Lok Sabha speaker यानी लोकसभा अध्यक्ष के कार्य एवं शक्तियाँ। भारत के लोकसभा अध्यक्ष को लगभग वे सभी अधिकार प्राप्त है जो ब्रिटिश कॉमन सदन के अध्यक्ष को प्राप्त हैं। अध्यक्ष का पद गरिमा तथा प्रधानमंत्री से ऊंचा है। फर्स्ट है लोकसभा की बैठक की अध्यक्षता करना। लोकसभा अध्यक्ष का प्रमुख कार्य लोकसभा के अधिवेशनों की अध्यक्षता करना है। लोकसभा की कार्यवाही को नियमानुसार चलाना अध्यक्ष का दायित्व है। अध्यक्ष दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। अध्यक्ष की अनुपस्थिति पर उपाध्यक्ष अध्यक्षता करता है तथा सारे कार्यों का निर्वहन करता है। नेक्स्ट, सदन की कार्यवाही निश्चित करना। लोकसभा का अध्यक्ष सदन के नेता के साथ मिलकर विचार विमर्श कर कार्यसूची निश्चित करता है। सदन में प्रत्येक प्रकार कार्यवाही के संबंध में समय निर्धारित करने का अधिकार अध्यक्ष का है। नेक्स्ट, सदन में अनुशासन कायम रखना। सदन में अनुशासन बनाए रखने का दायित्व अध्यक्ष का है। यदि कोई सदस्य अनुशासन भंग करता है उसे बाहर जाने का आदेश दे सकता है। अध्यक्ष का आदेश न मानने पर अध्यक्ष मार्शल की सहायता से बलपूर्वक सदन से निकलवा सकता है।
नेक्स्ट, प्रश्न पूछने का आदेश देना। सदन में प्रत्येक सदस्य संबंधित विभाग के मंत्री से मौखिक प्रश्न पूछ सकता है। अध्यक्ष अपने आज्ञा से प्रश्न पूछने सदस्य को बोलता है। नेक्स्ट, सदन को स्थगित करना। सदन में गणपूर्ति न होने पर सदन को स्थगित कर सकता है। यदि कोई सदस्य सदन की मर्यादा का उल्लंघन करता है, वो अव्यवस्था की स्थिति उत्पन्न करता है, तो अध्यक्ष निश्चित समय के लिए संसद स्थगित कर सकता है। इसकी चुनौती न्यायालय में नहीं दी जा सकती। नेक्स्ट, बिल पेश करने की आज्ञा देना। सदन में सदस्यों को विधेयक प्रस्तुत करने के लिए सर्वप्रथम अध्यक्ष की अनुमति लेनी पड़ती है। उसके आज्ञा के बाद ही विधेयक सदन में प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट, वित्त विधेयक को प्रमाणित करना। अनुच्छेद 110 के अनुसार किसी विधेयक के संबंध में यह निर्णय करना है कि वो वित्तीय विधेयक है या साधारण विधेयक या लोकसभा अध्यक्ष का अधिकार है। नियुक्तियाँ। लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति करने के क्षेत्र में महत्वपूर्ण शक्तियाँ हैं। वो विभिन्न कमेटी जैसे प्रवर समिति के अध्यक्षों का निर्वाचन करता है एवं अन्य समिति में भी सदस्यों को मनोनीत करता है। एंड ज्वाइंट सेशन की अध्यक्षता करना। संविधान के अनुच्छेद 108 में लोकसभा और राज्यसभा को संयुक्त अधिवेशन यानी ज्वाइंट सेशन का प्रावधान है। संयुक्त बैठक दोनों सदनों में यानी दोनों लोकसभा या राज्यसभा में किसी भी तरह के किसी बिल को लेकर गतिरोध होने पर इसकी एक बैठक बुलाई जाती है जिसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। नेक्स्ट, निर्णायक मत। अध्यक्ष अपनी पद की पवित्रता यानी प्योरिटी बनाए रखने के लिए सदन की कार्यवाही में भाग नहीं लेता और ना ही मत देता है। कई बार महत्वपूर्ण विषय पर जहां बराबर मत हो तो वो निर्णायक मत दे सकता है। नेक्स्ट है लोकसभा के सदस्यों के त्यागपत्र स्वीकृति देने की शक्ति। लोकसभा अध्यक्ष को इस मामले में सविवेक अधिकार प्राप्त है। अध्यक्ष को पूर्ण छानबीन करके ही त्यागपत्र वापस कर सकता है या स्वीकृति दे सकता है। एंड लास्ट, दल बदल संबंधी नियमों का निर्णय। 52 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जनवरी उन्नीस सौ पचासी को लागू किया गया। दल बदल के संदर्भ में नियम बनाने, निर्माण करने का अधिकार अध्यक्ष को दिया गया है। And now last, position of Lok Sabha speaker. Lok Sabha अध्यक्ष का पद गौरव और प्रतिष्ठा का पद है। Speaker का पद गौरवमय प्रधानमंत्री के पद से ऊंचा है। सदन में प्रधानमंत्री भी अध्यक्ष के अनुशासन से बंधा हुआ है। लोकसभा अध्यक्ष का पद महत्व से संबंधित शक्तियों व परंपरा पर निर्भर नहीं करता, जितना कि उस पर सुशोभित व्यक्ति के गुणों व निष्पक्षता पर निर्भर करता है। एक दिसंबर उन्नीस को मावलंकर के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव भी लाया गया था, जिसे रिजेक्ट कर दिया गया था।
पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के शब्दों में अध्यक्ष सदन की प्रतिनिधित्व करता है। वो सदन तथा उसकी स्वाधीनता का प्रतिनिधि है, क्योंकि सदन देश की प्रतिष्ठा का प्रतिनिधि है। इसलिए अध्यक्ष राष्ट्र की स्वतंत्रता का प्रतीक बन जाता है, अतः इसे प्रतिष्ठापूर्ण तथा स्वतंत्र स्थान प्राप्त है। यह पद विशिष्ट रूप से योग्य तथा निष्पक्ष व्यक्तियों को प्राप्त होना चाहिए। भारत में लोकसभा अध्यक्षों ने अपने कार्यों का सत्यनिष्ठा से संचालन किया है। मॉरिस जोन्स ने अपनी पुस्तक पार्लियामेंट इन इंडिया में अध्यक्ष पदधारी व्यक्ति के लिए आवश्यक है कि वो निष्पक्षतापूर्वक आचरण करे और सभी व्यक्तियों को उसकी निष्पक्षता में पूर्ण विश्वास हो। 1967 में श्री नीलम संजीवा रेड्डी, 1969 में सरदार गुरदयाल सिंह ढिल्लों और 2008 को सोमनाथ चटर्जी ने अपने आप को पार्टी से अलग कर दिया था। इन लोगों ने देश के लिए अपनी निष्पक्षता का परिचय दिया। This is right now end of the this video for the listening and thanks always, God bless all. Dear friends, अगर आप लोगों को मेरा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें।